Morning and welcome my dear students. हम लोग आज बुक विस्टास की story On The Face of It discuss करेंगे। On The Face of It एक प्ले है, एक नाटक के रूप में है ये कहानी, और इसकी जो ऑथर हैं वो एक ब्रिटिश ऑथर हैं, इंग्लैंड में पैदा हुई ऑथर हैं, सुसैन हिल है उनका नाम। फिफ्थ ऑफ फरवरी 1942 को वो पैदा हुई थी। वो फिक्शन, नॉन फिक्शन, फिक्शन काल्पनिक यानी कि कहानियाँ, नॉन फिक्शन अकाल्पनिक चीज़ें भी लिखते हैं और उनको बड़ी बार चिल्ड्रंस राइटर कह के भी संबोधित किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग प्ले को। This is play featuring, feature करना हुआ टू फीचर यानी कि विशेष तौर पर होना, विशिष्ट तौर पर होना, इंडिविजुअलाइज करना। An old man and a small boy meeting in the farmer's garden. Latter और फॉर्मर ये दो शब्द हैं जो इंटर रिलेटेड होते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि पहले बात हुई है ओल्ड मैन की और बाद में बात हुई है स्मॉल बॉय की। तो इनमें जिस व्यक्ति की पहले बात हुई है उसको कहेंगे फॉर्मर और जिसकी बाद में बात हो रही है उसको कहेंगे लेटर। तो यहाँ क्या है, दिस इज प्ले, ये एक ऐसा नाटक है जहाँ पर दो मुख्य किरदार हैं, ओन एन ओल्ड मैन, एक बूढ़ा व्यक्ति और एक छोटा लड़का जो फॉर्मर के गार्डन में, फॉर्मर पहले किसका जिक्र हुआ है, ओल्ड मैन, बूढ़े आदमी के गार्डन के में, बगीचे में मिलते हैं। The old man strikes up a friendship with the boy. वो जो बूढ़ा व्यक्ति है वो दोस्ती कर लेता है लड़के के साथ। Who is very withdrawn, withdrawn means बड़ा घुलता मिलता नहीं है, शांत है, लोगों से बात करने के लिए इच्छुक नहीं होता है। एंड डिफाइंट, डिफाइंट होता है अवज्ञा करने वाला, बात ना मानने वाला, उसको डिफाइंट कहते हैं। वो लड़का कैसा है, बड़ा चुप रहने वाला है और किसी की भी बात नहीं सुनने वाला बच्चा है। What is the bond that unites the two, ऐसा कौन सा बॉन्ड, ऐसा कौन सा संबंध है, ऐसा कौन सा जुड़ाव है जिससे वो दोनों जुड़े हुए हैं, जिससे वो दोनों एक होते हैं। सीन वन, अब पहले, पहले बता चुकी हूँ ये एक नाटक है। तो सीन वन, पहला सीन कहाँ का है, Mr Lamb's garden, Mr Lamb के गार्डन का, यानी कि बूढ़े व्यक्ति का क्या नाम है, मिस्टर लैम्ब। मिस्टर लैम्ब के गार्डन का दृश्य है। There is the occasional, occasional कभी कभार, sound of bird song and the tree leaves rustling. Rustle करना, सूखे पत्ते जब हवा चलती है या सरसराते हैं उनको रसल करना कहते हैं। मिस्टर लैम्ब के गार्डन का दृश्य है जहाँ पर कभी कभार पक्षियों के गाने की आवाज़ आती है या फिर पेड़ के पत्तों की सरसराहट की आवाज़ है, यानी कि साउंड इफेक्ट ऐसा दिया गया है कि गार्डन जैसी फीलिंग आए। Derry's footsteps are heard as he walks slowly and tentatively. Tentatively ऐसे तो टेम्परेरी को अनसर्टन को कहते हैं टेंटेटिवली लेकिन यहाँ पर बड़े ध्यान से। जब डेरी संभल संभल करके चल रहा है वहाँ और धीरे धीरे चल रहा है तो डेरी के जो कदम हैं, उनकी आवाज़ सुनी जा सकती है थ्रू the long grass. वो कहाँ चल रहा है लड़का? लंबे घास में। ही पॉजेस वो रुकता है then walks again और फिर से चलता है, यानी कि उसके कदमों की आहट वहाँ ऐसा दृश्य बना रहे हैं कि उसके कदमों की आहट, बच्चे के कदमों की आहट ऑडियंस को सुनाई देगी। He comes round a screen of bushes screen एक हल्का सा पर्दा, और वो बच्चा बुशेस झाड़ियों के हल्के से पर्दे के पीछे आता है so that when Mr Lamb speaks to him इस तरह से कि जब मिस्टर लैम्ब उससे बात करें he is close at hand वो नज़दीक ही हो एंड डेरी is startled और मिस्टर लैम्ब के बात करने पर डेरी हैरान हो जाए। क्यों? क्योंकि उसको लग रहा है कि वो अकेला है तो जैसे वो मिस्टर लैम्ब की आवाज़ सुनेगा तो वो थोड़ा चौंक जाए। Mister Lamb mind the apples ओ सेब की तरफ़ ध्यान देना, सेबों की तरफ़ ध्यान देना। Derry what who is that who is there कहते, क्या? कौन है वहाँ? कौन है? Mister Lamb Lamb's my name मेरा नाम लैम्ब है। माइंड द एप्पल्स सेब का, सेबों का ध्यान करके चलो। Crab apples those are apples तो सबको ही पता होगा। सेब क्रैब एप्पल्स क्रैब एप्पल्स जो ऐसे एप्पल आमतौर पर जो साइज़ में छोटे होते हैं, क्वालिटी चाहे उनकी बाकी बड़े सेब की जैसी ही हो, लेकिन आकार के कारण वो बड़े बढ़िया कीमत पर नहीं जाते हैं और उनकी इस्तेमाल जैम या जेली बनाने के लिए कर लेते हैं लोग, क्योंकि मार्केट में अच्छी कीमत नहीं मिलती उनका साइज़ छोटा होने के कारण। उनको कहते हैं crab apples those are windfalls in the long grass. कहते हैं वो जो लंबे घास में गिर जाते हैं, विंडफॉल विंडफॉल हवा चलने से ये एप्पल जो हैं वो लंबे घास में गिर जाते हैं, इनकी तरफ ध्यान देना। You could trip, trip करना होता है फिसल जाना, तुम फिसल सकते हो इन सेबों के ऊपर। Derry I there I thought this was an empty place. कहते ओ मैं यहाँ आया क्योंकि मैंने सोचा था कि ये एक खाली जगह है। I don't know there was anybody here, मुझे नहीं, I didn't know, मुझे नहीं था पता कि यहाँ पर कोई है। Mister Lamb that's all right, ये सब ठीक है। I am here, मैं यहाँ हूँ। What are you afraid of boy, लड़के तुम किस चीज़ से डर रहे हो? That's all right, ये तो ठीक है, मतलब मेरे होने से तुम्हें किस चीज़ की टेंशन है, क्यों डर रहे हो? Derry I thought it was empty an empty house, मैंने सोचा था कि ये घर खाली है, ये जगह खाली है। Mister Lamb so it is, कहते हाँ ऐसा ही है। Since I am out here in the garden, क्यों? क्योंकि मैं यहाँ बगीचे में हूँ। It is empty, तो घर खाली है। Until I go back inside, तब तक खाली है जब तक मैं वापस अंदर नहीं जाता हूँ।
इन द मीन टाइम उसी समय I am out here and likely to stop लेकिन इसी समय मैं यहाँ बाहर हूँ और यहीं रुकने वाला हूँ। A day like this beautiful day आज के दिन के जैसा दिन एक खूबसूरत दिन है आज। Not a day to be indoors ऐसा दिन नहीं है कि घर के अंदर रहा जाए मतलब बाहर बहुत खूबसूरत दिन निकला है तो मुझे नहीं लगता है कि इस खूबसूरत दिन को मैं मिस करूँगा और घर के अंदर रहूँगा। डेरी पैनिक पैनिक करना, घबरा जाना। I have got to go कहते मुझे जाना है। Miss Lamb not on my account on someone's account का मतलब हुआ किसी के कारण। ऑन अकाउंट के कारण। Not on my account Miss Lamb कहते ओ मेरे कारण नहीं जाओ। I don't mind who comes into the garden मुझे बुरा नहीं लगता कौन बगीचे के अंदर आता है। The gates always open बगीचे का गेट तो हमेशा खुला रहता है। Only you climb the garden wall सिर्फ़ तुम हो जो बगीचे की दीवार को फांद करके क्लाइंब करना, चढ़ करके चढ़ करके आए हो। मतलब मैं तो हमेशा गेट खुला रखता हूँ, बाकी सबको ही पता होता है और लोग गेट से ही आते हैं। सिर्फ़ तुम बगीचे की दीवार को फांद करके आए हो। डेरी एंग्री डेरी को गुस्सा आया। You were watching me आप मुझे देख रहे थे। Miss Lamb I saw you हाँ मैं तुम्हें देख रहा था। मैंने तुम्हें देखा बट द गेट्स ओपन लेकिन गेट तो खुला था। ऑल welcome सबका यहाँ स्वागत है। यू आर वेलकम तो तुम्हारा भी स्वागत है। I sit here I like sitting मैं यहाँ बैठा हूँ, मुझे यहाँ बैठना पसंद है। Derry I would not come to steal anything मैं कुछ भी चुराने नहीं आया हूँ, मैं कोई चोरी करने नहीं आया हूँ। Miss Lamb no no the young lad steal कहते नहीं नहीं, छोटे लड़के चोरी करते हैं। स्क्रम्प द एप्पल्स स्क्रम्प करना हुआ स्क्रम्प शब्द ही स्पेशली फलों की चोरी के लिए लगा है बना है। मतलब इसका अर्थ ही ये होता है कि फल चोरी करना। स्क्रम्प मीन्स फल चोरी करना। छोटे लड़के जो हैं वो एप्पल्स चोरी करते हैं। You are not so young तुम इतने छोटे बच्चे नहीं हो। Derry I just wanted to come in मैं तो बस अंदर आना चाहता था इनटू द गार्डन बगीचे के अंदर। Mr Lamb so you did तो तुम आ गए। Here we are then तो ठीक है, फिर हम दोनों यहाँ हैं। Derry you don't know who I am आपको नहीं पता मैं कौन हूँ। मिस लैम्ब अ बॉय तुम एक लड़के हो थर्टीन और सो तेरह साल या इस तरह की कोई उम्र होगी तुम्हारी। डेरी फोर्टीन मैं चौदह साल का हूँ। पॉज चुप्पी आती मतलब रुक जाता है डेरी बोलते बोलते। But I have got to go now good bye लेकिन अब मुझे यहाँ से जाना है गुड बाय अलविदा।
Mr Lamb, nothing to be afraid of, कोई डरने की बात नहीं है। Just a garden, just me, सिर्फ एक बगीचा है, सिर्फ मैं हूँ। Derry, but I am not, I am not afraid. कहते हैं लेकिन मैं नहीं, I am not afraid, मैं नहीं डरा हूँ। पॉज, फिर से चुप्पी आती है। People are afraid of me, लोग मुझसे डरते हैं। Mr Lamb, why should that be, ऐसा क्यों है कहते। डेरी, एवरी वन is, हर कोई डरता है। It doesn't matter who they are और what they से और how they look, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कौन हैं या what they are, वो क्या हैं या वो कैसे दिखते हैं। How they pretend, किस तरह से वो नाटक करते हैं। I know, pretend करना, नाटक करना। I know, मुझे पता है। I can see, मैं देख सकता हूँ। मिस्टर लैम्ब, सी what, कहते क्या देख सकते हो। Derry, what they think. Derry कहता है मैं देख सकता हूँ कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं। Miss Lamb, what do they think then, तो लोग क्या सोचते हैं तुम्हारे बारे में। Derry, you think here's a boy, कहते आप सोचते हैं कि यहाँ एक लड़का है। You look at me, आप मेरी तरफ देखते हैं। And then you see my face, और तब आप मेरा चेहरा देखते हैं। एंड you think, और आप सोचते हैं दैट्स बैड, ये बुरा है। That's a terrible thing, terrible बहुत बुरी, ये बहुत बुरी चीज़ है। दैट्स द अगलीएस्ट, अगलीएस्ट हुआ, अगली ब्यूटीफुल का उल्टा होता है, ब्यूटीफुल खूबसूरत, अगली उसका ऑपोजिट भद्दा बदसूरत, अगलीएस्ट मतलब सबसे बदसूरत थिंग I ever saw. और आप मन ही मन क्या सोचते हैं कि ओ आज तक जितनी भद्दी बुरी चीज़ें मैंने देखी हैं, इसका चेहरा, इस लड़के का चेहरा उन सबसे बुरा है देखने में। You think poor boy, आप मन ही मन सोचते हो ओ बेचारा लड़का। बट I am not, लेकिन मैं बेचारा नहीं हूँ, not poor, मैं बेचारा नहीं हूँ। अंडरनीथ, अंडरनीथ अंदर ही अंदर। You are afraid, मन ही मन आप डरे हुए हैं। एनीबडी वुड बी, कोई भी डर जाएगा कहते। I am, मैं भी डर जाता हूँ। When I look in the mirror and see it, मैं भी डर जाता हूँ जब मैं मिरर में देखता हूँ, दर्पण में देखता हूँ और अपने चेहरे को देखता हूँ। I am afraid of me, तो मैं अपने आप से ही डर जाता हूँ। Mr Lamb, no not the whole of you, not of you. कहते नहीं नहीं, तुम सारे के सारे डरावने नहीं हो। Not of you, तुमसे तो मैं नहीं डरा हूँ। डेरी, यस, कहते हाँ। फिर पॉज, थोड़ी देर की चुप्पी होती है। Mister Lamb, later on when it's a bit cooler, थोड़े समय बाद, when it's a bit cooler, जब थोड़ी ठंड हो जाएगी, कूल होता है ठंडा, कूलर ज़्यादा ठंड हो, पहले से ज़्यादा।
I get the ladder and a stick तो मैं एक सीढ़ी लूँगा और एक स्टिक लूँगा, एक छड़ी लूँगा and pull down those crab apples और ये जो छोटे एप्पल हैं, इन्हें मैं उतारूँगा। They are ripe for it ripe पक जाना, ये उतारने के लिए पक गए हैं। I make jelly मैं जेली बनाता हूँ। मैं पहले आप लोगों को बता चुकी हूँ कि क्रैब एप्पल्स की या तो जैम बनाया जाता है या जेली बनाई जाती है। It's a good time of the year September ये साल का अच्छा समय है, सितंबर का महीना। Look at them in apples की तरफ़ देखो ऑरेंज एंड गोल्डन किस कलर के हैं ये? सुनहरे हैं या फिर ऑरेंज हैं, संतरी रंग के हो गए हैं। That's magic fruit ये एक जादुई फल है। I often से ये मैं बड़ी बार कहता हूँ but it's best picked pick करना, तोड़ना and make into jelly लेकिन बेहतरीन काम तभी होता है कि इन्हें तोड़ लिया जाए और इनकी जेली बना दी जाए। You could give me a hand give a hand का मतलब होता है मदद करना हेल्प करना असिस्ट करना, सहयोग करना। तो इन एप्पल्स को तोड़ने में तुम मेरी मदद कर सकते हो। Derry what have you change the subject for आपने हमारी बात का विषय क्यों बदल दिया? People always do that लोग हमेशा यही करते हैं। Why don't you ask me आप मुझसे क्यों नहीं पूछते? Why do you do what they all do and pretend it isn't true and isn't there why do you do आप भी वही क्यों कर रहे हैं जो हर कोई करता है? प्रिटेंड हर कोई नाटक करता है कि ये सब सच नहीं है और मेरा चेहरा है ही नहीं। In case I see you looking and mind and get upset मान लीजिए मैं देखता हूँ कि आप मुझे देख रहे हैं और मुझे देख कर के परेशान हो रहे हैं। I tell तो मैं बता दूँगा you don't ask me because you are afraid to आप मुझसे नहीं पूछ रहे हैं क्योंकि आप पूछने से डरते हैं। Mister Lamb you want me to ask say so then कहते you want me to ask तुम चाहते हो कि मैं तुमसे पूछूँ? से सो then तो ठीक है, बोलो। Derry I don't like being with people any people मुझे लोगों के साथ रहना अच्छा नहीं लगता एनी पीपल किन्हीं भी लोगों के साथ। Miss Lamb I should say to like look at it I should say you got burned in a fire I should say कहते हैं हाँ मुझे कहना चाहिए जब अगर मैं तुम्हारा चेहरा देखूँ तो कि शायद तुम्हारा चेहरा जो है वो आग में जला है। Derry not in a fire नहीं नहीं, आग में नहीं जला। I got acid all down and side of my face मेरे पूरे चेहरे की इस साइड में क्या गिरा है? एसिड गिरा है।
तेज़ाब गिरा है and it burned it all away और उस एसिड ने मेरे चेहरे के इस हिस्से को पूरा जला दिया। It ate my face up उस एसिड ने मेरे चेहरे को खा लिया, ख़त्म कर दिया। It ate me up उस एसिड ने मुझे भी खा लिया। मतलब सिर्फ मेरे चेहरे को ही नहीं नुकसान हुआ है, मेरे व्यक्तित्व को, मुझे पर्सनली भी नुकसान हुआ है। उस एसिड ने सिर्फ मेरे चेहरे को नहीं जलाया, मेरी पूरी की पूरी पर्सनैलिटी को, वो व्यक्तित्व को ही ख़त्म कर दिया है। And now it's like this and it won't ever be any different और अब मेरा चेहरा ऐसा ही है और मुझे लगता है कि इससे अलग मेरा चेहरा कभी दिखाई भी नहीं देगा। मिस लैम्ब कहते हैं नो कहते हैं हाँ नहीं दिखाई देगा इससे अलग तुम्हारा चेहरा। Derry aren't you interested Derry कहते क्या आपको रुचि नहीं है मेरी बात में? Mister Lamb you're a boy who came into the garden Mister Lamb कहते हैं, तुम एक लड़के हो जो बगीचे के अंदर आए। प्लेंटी do plenty बहुत सारे बहुत सारे बच्चे आते हैं। I am interested in anybody मैं किसी में भी रुचि रखता हूँ मतलब जो भी यहाँ आता है, मुझे उसमें इंटरेस्ट होता है। एनीथिंग मेरी रुचि किसी भी चीज़ में होती है। There nothing God made that doesn't interest me ऐसी कोई चीज़ नहीं है भगवान की बनाई हुई जिसमें मेरी रुचि ना हो। Look over there over beside the far wall वहाँ देखो फार वॉल वो दूर जो दीवार है बिसाइड उसके किनारे पर देखो बिसाइड के साथ, उसके साथ देखो। What can you see तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है? डेरी रबिश कहते वहाँ तो कबाड़ है, कूड़ा है। मिस्टर लैम्ब रबिश कहते कूड़ा? लुक बॉय लुक कहते लड़के, देखो, ध्यान से देखो। What do you see तुम्हें क्या दिखाई देता है? Derry just grass and stuff weeds weeds होता है खरपतवार। डेरी कहता है जस्ट ग्रास एंड स्टफ घास और इस तरह की चीज़ें हैं कहते वीड्स शायद खरपतवार है वहाँ। Mister Lamb some call them weeds Mister Lamb कहते हैं हाँ कुछ लोग उन पौधों को वीड्स कहते हैं, खरपतवार कहते हैं। If you like then a weed garden अगर तुम्हें लगता है इनको वीड्स कहना ही अच्छा लगता है तो ठीक है। वो मेरे यहाँ क्या है? वीड गार्डन है, खरपतवार का बगीचा है। There fruit and there are flowers यहाँ बगीचे में फ्रूट भी हैं फ्लावर्स भी हैं and trees and herbs herbs औषधीय पौधों को कहते हैं। पेड़ भी हैं और औषधीय पौधे भी हैं। ऑल सॉर्ट सॉर्ट प्रकार, सब प्रकार के पौधे हैं। बट ओवर there weeds लेकिन वहाँ सिर्फ खरपतवार है। आई ग्रो वीड्स there वहाँ पर मैं दीवार के पास खरपतवार ही उगाता हूँ। Why is one green growing plant called a weed and another flower?
अब मिस लैम उससे पूछ रहे हैं कि एक हरे भरे बड़े होते हुए पौधे को खरपतवार कहा जाता है और दूसरे पौधे को फूल कहा जाता है, ऐसा क्यों है? वेयर्स द डिफरेंस इन पौधों में फ़र्क क्या है? It's life growing same as you and me ये तो जीवन है। ग्रोइंग जो बढ़ रहा है, बिल्कुल वैसे ही जैसे तुम और मैं। तो कहाँ फूल और कहाँ खरपतवार, इन दोनों में कोई फ़र्क, कोई अंतर नहीं है। Derry we are not the same कहते नहीं, हम दोनों सेम नहीं हैं। Mister Lamb I am old you are young हाँ कहते मैं बूढ़ा हूँ यू आर यंग तुम जवान हो। You have got a burnt face तुम्हारा चेहरा जला हुआ है। I have got a tin leg और मेरी टिन की टांग है मतलब असली टांग नहीं है, नकली टांग है। नॉट इम्पॉर्टेंट ये बात तो इम्पॉर्टेंट नहीं है। You are standing there तुम वहाँ खड़े हो। I am sitting here मैं यहाँ बैठा हूँ। वेयर्स द डिफरेंस भिन्नता कहाँ है? फ़र्क कहाँ है? Derry why have you got a tin leg आपको टिन की लेग क्यों लगी है? आपको नकली टांग क्यों लगी है? Miss Lamb real one got blown off years back सालों पहले मेरी असली टांग उड़ गई। लैमी लैम लैमी लंगड़े के लिए। कहते इसलिए सम किड्स से, इसलिए कुछ बच्चे मुझे क्या कह के बुलाते हैं? लैमी लैम लंगड़ा लैम करके बुलाते हैं। हैवंट you heard them क्या तुमने बच्चों को नहीं सुनता, सुना ऐसे बोलते हुए? यू विल तुम सुन लोगे। लैमी लैम्प लैमी लैम्प ही मुझे बुलाते हैं। इट फिट्स और ये मेरे ऊपर फिट भी करता है, मेरे ऊपर उपयुक्त भी है सुटेबल भी है डजेंट ट्रबल मी इससे मुझे परेशानी नहीं होती। Derry but you can put on trousers and cover it up कहते लेकिन आप ट्राउजर्स पहन सकते हैं, पैंट्स पहन सकते हैं, पजामा पहन सकते हैं और कवर इट अप और इस टांग को ढक सकते हैं। एंड नो वन सीज और किसी को दिखाई भी नहीं देगा। They don't have to notice and stare इसलिए अच्छा है कि लोग नहीं देखें और ना ही आपको देख करके वो स्टेयर करें, घूरें। स्टेयर करना, घूरना। Mister Lamb some do some don't कुछ लोग घूरते हैं, कुछ नहीं घूरते। They get tired of it in the end आखिर में वो लोग घूर घूर के भी टायर्ड हो जाते हैं, थक जाते हैं। Just plenty of other things to stare at क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं घूरने के लिए, देखने के लिए। प्लेंटी ऑफ़ बहुत सारी। डेरी लाइक माई फेस कहते अच्छा मेरे चेहरे की तरह Mister Lamb like crab apples or the weeds or a spider climbing, climbing up a silken ladder or my tall sunflowers.
मिस लैम कहते हैं हाँ बहुत सारी चीज़ें हैं, मेरे छोटे छोटे एप्पल्स की जैसी चीज़ें, खरपतवार की जैसी चीज़ें, या किस तरह से मकड़ी अपने इस रेशमी सीढ़ी पर चढ़ती है वो, और माई टॉल सनफ्लावर्स, या फिर ये मेरे जो लंबे लंबे सूरजमुखी के फूल लगे हैं, ये भी देखने के लिए हैं। डेरी थिंग्स, चीज़ें, Miss Lamb, it's all relative. कहते ये तो सब कुछ रिलेटिव है। रिलेटिव का शाब्दिक अर्थ है सापेक्ष होना। सापेक्ष एक भारी भरकम शब्द है। सापेक्ष को अगर आप सिंपल इसमें समझना चाहें तो कंपैरेटिव जिसको कहते हैं, मतलब तुलनात्मक ढंग से। कहते हैं ये सारी चीज़ें कैसी हैं, सापेक्ष हैं, मतलब हमारी सोच के हिसाब से हैं। ब्यूटी एंड द बीस्ट, हम किस चीज़ में खूबसूरती देखते हैं और किस में बीस्ट, बीस्ट होता है जंगली जानवर, मतलब कहाँ आपको खूबसूरती दिखाई देती है और कहाँ आपको बदसूरती दिखाई देती है, ये सिर्फ और सिर्फ सापेक्ष चीज़ है। सापेक्ष मतलब आपकी सोच पर निर्भर करता है, आप क्या देखना चाहते हैं। मतलब अब जैसे वो खरपतवार का और फ्लावर का उदाहरण दिया है मिस्टर लैम ने कि दोनों हैं तो पौधे ही और बड़े हो रहे हैं, एक ही जैसे, एक ही जैसी जान है उनमें, लेकिन हमारी सोच फ़र्क कर देती है। एक पौधे को हम खरपतवार बोल देते हैं और दूसरे पौधे को हम फूल बोल देते हैं। Derry, what's that suppose to mean? अब डेरी छोटा बच्चा है, उसको बात समझ नहीं आ रही, तो कहते हैं इस सब का क्या मतलब है? Miss Lamb, you tell me. कहते तुम मुझे बताओ। Derry, you need not think they haven't told me that fairy story. Fairy परियों वाली। कहते आप ये मत सोचो कि लोगों ने मुझे अब तक वो परियों वाली कहानी नहीं सुनाई है। आज हम यहीं तक करते हैं, कल आगे कंटिन्यू करेंगे। इस मॉड्यूल को एंड अप करने से पहले एक नज़र आज के वर्ड मीनिंग्स पर। फीचरिंग, इंडिविजुअलाइज, टू फीचर, विशिष्ट होना। Withdrawn, very quiet, not willing to talk. Defiant, showing open refusal to obey, मतलब आज्ञा ना मानना, अवज्ञा करना। Rustling, sound of dry leaves. Tentatively, uncertain, अस्थाई। Trip, to get struck and fall. Panic, sudden feeling of fear. On account, because of, के कारण। Scrump, steal fruits from orchard. Orchard फूलों के बगीचे, सॉरी फलों के बगीचे को ऑर्चर्ड कहा जाता है। गार्डन और ऑर्चर्ड में ये फ़र्क है। ऑर्चर्ड हुआ स्पेशली फलों का बगीचा, उसको ऑर्चर्ड कहा जाता है। Pretend to behave in a particular way, मतलब नाटक करना। टेरिबल, वेरी अनप्लेजेंट, बहुत बुरा। Give a hand, assist in an action, किसी काम में सहायता करना, सहयोग करना। Thank you.